Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप सबको पता है कि हम Thumb Socks बना रहे हैं। इसका देखिए, मैंने ये हील का जो वीडियो है ये जस्ट ही अपलोड किया है थोड़ी देर पहले। अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले वो देख लीजिए, मैं यहाँ पे भी लिंक दे रही हूँ और उसके बाद मैं लास्ट में भी उस वीडियो का लिंक दे दूँगी जिसमें हमने हील बनाई है और स्टार्टिंग में मैंने सारा बताया है कैसे करेंगे। कुछ व्यूअर ने बोला है कि आप बुन के बताइए स्टार्टिंग से, तो फ्रेंड्स इसमें कुछ नहीं है, जिनको थोड़ा सा भी बुनना आता है तो मैंने बता दिया था इसका बॉर्डर बनाना है आपको अपने हिसाब से जितना आपको डालना है। बॉर्डर कोई भी बना सकते हैं, उल्ट एक उल्टे एक सीधे का बनाइए, दो उल्टे दो सीधे का, या और कोई भी बॉर्डर आप बना सकते हैं। उसके बाद इसमें तेरह या चौदह सिलाइयाँ उल्टी सीधी हैं और उसके बाद हमने हील बनाई थी। step by step मैंने सारा बताया था हील बनाने का प्रोसेस कैसे करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए, अब मैं बताने जा रही हूँ आपको आगे का प्रोसेस। फ्रेंड्स यहाँ तक हमने हील बना ली थी, उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने अड़तीस सिलाइयाँ बुनी हैं और मैं आपको मेज़र करके भी बता देती हूँ अगर आपकी वूल कोई अलग तरह की है तो। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लगभग इसमें हील करने के बाद जब हील बना ली थी उसके बाद हमने यहाँ सीधा सीधा सारा स्टार्ट किया था तो सवा चार इंच, ये देखिए यहाँ, यहाँ तक सवा चार इंच ये मैंने बुना है टोटल। आप कोई भी वूल पे बना रहे हों तो ऐसे ही बुन लीजिए, सवा चार या थोड़ा सा ज़्यादा भी बुन सकते हैं, यानी कि अड़तीस सिलाइयाँ मैंने बुनी हैं, आप चालीस ऐसे बुन सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे मैं आपको बता देती हूँ इसमें क्या करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक इसमें सॉक जो है वो मैंने बुन के कंप्लीट कर लिया है, सिल सुल के सारी कंप्लीट कर ली है। यहाँ पे आप देखिए जज भी नहीं कर पाएंगे कि सिलाइयाँ कहाँ आई हैं, ये देखिए बिल्कुल मिल जाता है आपस में। तो यहाँ देखिए ये इसकी हील है और ये इसका सीधा साइड है। तो हील में तो मैंने आपको बता दिया था कि हील कैसे रखेंगे, एक की पहले तरफ रखेंगे, एक की दूसरे तरफ रखेंगे। और यहाँ पे अब देखते हैं कि ये कैसे बनाएंगे। इसका एक चीज़ मैं क्लियर कर देती हूँ आपको कि ये जो ऊपर वाला ये हिस्सा आप बनाने जा रहे हैं ये दोनों का एक तरह का बनेगा। आपको कोई भी इसमें अलग इधर उधर अंगूठा इधर इधर वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, सेम टू सेम बनेगा। एक का मैंने बना लिया, दूसरे का मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स हमारा ये वाला जो हिस्सा है इधर पंजे वाला, ये टो वाला हिस्सा बनेगा, अंगूठा हम इसमें बाद में बनाएंगे, पहले हम ये बनाएंगे। तो चलिए कैसे करेंगे, ये हम पहली सिलाई करने जा रहे हैं। इसमें क्या करेंगे आप, आपका एज ऐसे ही आना चाहिए जैसे मैंने आपको बताया है, ये सिलने में बहुत बढ़िया आएंगे, सिलाई का पता नहीं चलता है। तो ये सिलाई कंप्लीट कर लिए, लास्ट में आप ग्यारह फंदे इसमें छोड़ेंगे। तो ये मैं सीधी बुनते हुए यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ, ग्यारह फंदे इधर से छोड़ देंगे।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ तक बुन लिया है। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये एक फंदा, यानी कि दस फंदे और ग्यारह फंदा। ये ग्यारह फंदे जो हैं ये हम छोड़ देंगे थंब के लिए। तो यहीं से देखिए सिलाई वापस कर लेंगे, ऐसे हम सिलाई वापस कर लेंगे। अब फिर से उल्टी सिलाई डालेंगे, यहाँ से एस स्टिच ऐसे ही लेंगे क्योंकि ये मैंने बताया कि सिलने में बहुत इजी रहेगा। तो अब ये उल्टी सिलाई हम कर लेते हैं और इधर से भी हम ग्यारह फंदे जो हैं ये थम के छोड़ लेंगे। आधे फंदे इधर से आएंगे थम के और आधे फंदे इधर से आएंगे। तो चलिए ये मैं सिलाई करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ तक ये सिलाई बुन के कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ से भी देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये दस और एक ग्यारह, ग्यारह फंदे ये हम इसके थंब के लिए छोड़ देंगे। अब यहीं से फिर से सिलाई वापस कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बीच के फंदे हैं ये, ये देखिए, ये जो बीच के फंदे बचे हैं, यहाँ इधर ग्यारह फंदे थंब के लिए हैं, इधर भी ग्यारह फंदे थंब के लिए हैं। ये बीच हमारे पास जो बचे हैं तैंतीस फंदे बचे हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तैंतीस फंदे बचे हैं। अब क्या करेंगे, अब सोलह फंदे बुनेंगे, इसका मिडल बनाएंगे। तो यही, यही हिस्सा अब हम बुनेंगे, थंब बाद में बनेगा इसका। तो यहाँ से बीच का हिस्सा बुनते जाएंगे। अब मैं आपको बता देती हूँ कैसे करेंगे। ये सोलह फंदे बुन लेते हैं, तैंतीस फंदे हैं, इसका हाफ बनाएंगे तो सोलह बनेंगे और एक बीच का फंदा रहेगा। तो ये मैं सोलह फंदे बुन लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये मैंने सोलह फंदे बुन लिए हैं और सत्रह फंदे हमारे इधर वाली साइड है। अब यहाँ से देखिए हम ऐसे वाला बुनाएंगे, देखिए ऐसे वाला, इसको फंदे घटाते हुए ऐसे वाला बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे ये सोलह फंदे बुने हैं, तो यहाँ पे हमें ये बनाना है तीन फंदों का। तो ऐसे करेंगे, एक फंदा हम यहाँ से कम कर देते हैं। पंद्रह मैंने, ये हमारे पंद्रह रह गए। यहाँ से ये थंब के लिए फंदे छोड़े हुए हैं, ये पंद्रह फंदे मैंने बुन लिए हैं। अब यहाँ पे ये देखिए, ये, ये दोनों फंदे ऐसे करेंगे, इधर वाले इस नीडल में डाल के ये वाला जो फंदा है इसको हम इधर लेके आएंगे। देखिए ऐसे, ये अब तीन फंदे, ये, ये वाला जो इधर लेके आए हैं ये, और इधर जो किया है वो, और एक और, यानी कि तीन फंदे, तीन फंदे करेंगे तो एक बीच का बच जाएगा और साइडों से एक एक कम होता जाएगा। देखिए ऐसे चोटी बन जाएगी ये ऐसे। देखिए अब मैं ये सिलाई करती हूँ पूरी, फिर मैं आपको बताती हूँ कि देखिए हमारे पास अब कैसे फंदे बचे हैं।
बहुत इजी है ये। ये मैं कर लेती हूँ यहाँ तक, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये हमारा हाफ बन चुका है, इसमें हम यहाँ पे घटाते जाएंगे। तो अब यहाँ से देखिए, ये मेरे पास ग्यारह फंदे थम के हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। पंद्रह फंदे इधर हैं, पंद्रह ही फंदे हमारे पास इधर हैं और ये बीच का है, यहाँ से हम घटाते जाएंगे। तो अब उल्टी सिलाई देखिए कैसे करेंगे। उल्टी सिलाई सारी उल्टी करेंगे, बस बीच का फंदा हम नहीं बुनेंगे। जो हम घटा रहे हैं वो वाला फंदा हम नहीं बुनेंगे। तो आपकी इच्छा है, अगर आप चाहें तो आप बुन भी सकते हैं, यानी कि पूरी सिलाई इसमें उल्टी भी कर सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा अलग तरह से बनाया है, तो आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए, इसमें मैंने क्या किया है कि जो फंदा मैं चोटी बना रही हूँ जिस पे, वो मैं बिना बुने उतारूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये फंदा है जिसमें हमने तीन का एक किया था, ये मैं बिना बुने उतारूंगी। स्लिप किया मैंने हर उल्टी सिलाई में। तो आगे फिर से बंदे फंदे जो हैं वो उल्टे बुन लेंगे सारे, ये बिना बुने उतार लेंगे। तो आप चाहें तो इसको बुन भी सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई रोल नहीं है इसका ज़्यादा, पर इसमें सफाई ज़्यादा आती है। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधी साइड में आ गए। यहाँ पे ये मैंने चौदह फंदे बुन लिए हैं। अब फिर से हम उसी फंदे पे हैं जिसमें हम घटाएंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, फिर आपको ऐसे ही करते जाना है। ये देखिए, ये चोटी वाला फंदा है, तो हम इसको ऐसे ले लेंगे दोनों फंदों को इधर, और ये वाला फंदा हम ऐसे इधर को क्रॉस करा लेंगे ऐसे, और यहाँ पे इसको ऐसे सीधा करके चढ़ा देंगे। और यहाँ पे ये देखिए तीन फंदे, एक ये, एक ये और एक ये, इन तीनों को हम बैक लूप से बुन देंगे। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारा एक फंदा इधर से घटता जाएगा और एक फंदा इधर से घटता जाएगा। अब बीच में आपकी ये चोटी सी बनती जाएगी। बाकी फंदे आप सीधे बुनिए। तो ये मैं बुन लेती हूँ। उल्टी सिलाई में आपको वैसे ही करना है। ये वाला जो चोटी वाला फंदा है, ये वाला, ये आपको बिना बुने उतारना है। तो मैं उल्टी सिलाई भी कर लूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम वहीं पे आगे जहाँ हम घटा रहे हैं, ऐसे हम पकड़ेंगे, दोनों फंदे इधर वाली सिलाई में लाएंगे। ये एक फंदा जो है पीछे से पकड़ेंगे इसको और इसको हम लाएंगे आगे, ऐसे सीधा करके चढ़ा लेंगे। और ये तीन फंदे, ये देखिए ऐसे तीन फंदे बैक लूप से बुन देंगे ऐसे।
ऐसे आपका आता जाएगा। अब मैं ये रो पूरी करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ एक बार। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इधर मैंने ये ग्यारह फंदे इसके थम के हैं, ये भी थम के हैं दोनों तरफ से। ये खुली साइडों में आपका थम रहेगा दोनों फंदे, और बीच में आपका ये बनेगा। ये देखिए यहाँ से अब आपके फंदे घटते जाएंगे, ये बनाते जाइए बनाते जाइए। तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इसमें कितनी सिलाइयाँ डाली हैं और कितने फंदे यहाँ पे बाकी रखे हैं। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा चोटी का फंदा है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ फंदे इधर बचे हैं, आठ फंदे इधर बचे हैं। और यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ये चोटियाँ सी बनी हैं, यानी कि आठ दून सोलह सत्रह अठारह की सिलाइयाँ इसमें पड़ी हैं। तो अब हम इसको बंद कर देंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से मैंने ये आठ फंदे बुन लिए हैं और एक नौवां ये भी बुन लेंगे चोटी वाला। ये देखिए चोटी वाला फंदा भी हम बुन लेंगे। अब इसको ऐसे कर देंगे, देखिए ऐसे ऐसे इसको आपस में मिला देंगे। अब इसको हम इकट्ठा ऐसे बंद करेंगे। तो देखिए कैसे करते हैं। यहाँ पे ये तीसरी सिलाई लेंगे, तो ये फंदा हमारा बुना हुआ है, एक सिंगल फंदा है, तो इसको हम ऐसे उतार लेते हैं, इसको ऐसे उतार लेंगे। और यहाँ पे ये देखिए एक इधर से और एक इधर से। अब यहाँ पे आठ फंदे ये हैं, आठ फंदे ये हैं, सेम हैं। तो यहाँ पे ये फंदा हमने इसीलिए ऐसे उतार लिया क्योंकि ये सिंगल है। तो यहाँ पे ये दोनों बुनेंगे दोनों तरफ से, और ये जो फंदा है ये इसके ऊपर से निकाल देंगे ऐसे। एक इधर से फंदा बुनेंगे, एक इधर से बुनेंगे, और यहाँ पे हम ऐसे करके और ये वाला फंदा पिछले वाला इसके ऊपर से निकाल देंगे। एक बार फिर बता देती हूँ, एक आगे से लेंगे, एक ये पीछे का फंदा लेंगे, इन दोनों को बुन देंगे इकट्ठा, और यहाँ पे ये देखिए ये पिछले वाला फंदा इसके ऊपर से निकाल देंगे। ऐसे ही करते हुए फ्रेंड्स ये सारा यहाँ से बंद हो जाएगा। ये मैं कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारा बंद कर दिया। ये एक फंदा बचा है, यहाँ से मैंने वूल काट दी है। थोड़ी सी वूल चाहिए हमें यहाँ पे सिलने के लिए, और यहाँ से ये देखिए फंदे में से ऐसे वूल निकाल देंगे। ये थोड़ी सी मैंने रख ली है यहाँ पे। ये देखिए ये बस हमें यहाँ से लेके यहाँ तक सिलना है, तो ये मैं थोड़ी सी वूल यहाँ पे रख ली है। अब फ्रेंड्स इसका हम थंब बनाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड से देखेंगे तो ये आपका ऐसा दिखेगा। तो यहाँ से देखिए ये जो सिलाई है ये मेरे पास दोनों तरफ से डबल पॉइंटेड नीडल लगा रखी है, सॉरी मैंने ये डबल पॉइंटेड नीडल दोनों तरफ से खुली हुई लगा रखी है। तो यहाँ से हम इधर से स्टार्ट करेंगे इसका अंगूठा बनाना। ये देखिए ऐसे कर लीजिए आप, यहाँ से धागा अटैच कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने धागा अटैच कर लिया है। इधर से इसलिए अटैच किया है क्योंकि हमें यहाँ से खुला रखना है अंगूठे को। तो चलिए ये ग्यारह फंदे मैं बुन लेती हूँ। देखिए ऐसे पहला ये मैंने बुन लिया है, बट हमें ये इसमें स्लिप करना है, स्टिच रखना है, तो आगे से हम नहीं बुनेंगे। तो यहाँ से देखिए ये हम पीछे का जो धागा बचा है ये साथ लेते हुए चलेंगे ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा धागे जो हैं ये अंदर बाहर ना करने पड़े, तो इसको हम ऐसे साथ ही लेके हुए चलेंगे। तो ये मैं बुन लेती हूँ यहाँ तक, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये ग्यारह फंदे मैंने बुन लिए हैं थम के। अब यहाँ पे इसको साथ ही अटैच कर देंगे, ये भी ग्यारह फंदे, तो टोटल बाईस फंदे हमारे पास इसके थम के हो जाएंगे। तो हमें इधर से खुला रखना है, जैसे मैंने बताया है आपको, इधर से खुला रखेंगे, बाकी बीच में से हम इसको अटैच कर देंगे आपस में। ये देखिए ऐसे, बहुत ही इजी है ये। अब इसमें तो कुछ करना भी नहीं है, अब हमें इसमें घटाना नहीं है फंदा, कुछ नहीं करना, बस सीधी उल्टी सिलाइयाँ बुनते जाना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सीधी सिलाई बुन रही है, ये हमारे सीधी साइड है। तो यहाँ मैंने अटैच कर दिया है इसको। अब यहाँ पे इसकी रॉन्ग साइड से भी मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए अब इसकी ये रॉन्ग साइड है, तो रॉन्ग साइड की सिलाई उल्टी आएगी। एजिस आप वैसे ही रखिए जैसे मैंने आपको बोला है। देखिए ऐसे उतार के ही लीजिए, सिलने में इजी रहेगा और सिलाइयों को पता भी नहीं चलता है कि सिलाइयाँ आपने कर भी रखी हैं। इसमें इतनी स्मूथ सिलाई आती है जब हम इसको सिलते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए ऐसे ये उल्टी कर लेंगे यहाँ पे सिलाई। ये मैं पूरी करती हूँ यहाँ तक, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमारा ये जो थम है ये जुड़ चुका है, फंदे जुड़ चुके हैं आपस में। तो यहाँ पे अब हमारे पास हैं ये टोटल फंदे बाईस। तो अब हम क्या करेंगे, उल्टी सीधी सिलाइयाँ बुनते जाएंगे। अब दो सिलाइयाँ भी हमने बुन ली हैं, बारह या तेरह सिलाइयाँ और डालेंगे, यानी कि चौदह या पंद्रह सिलाइयाँ थम के लिए बहुत हो जाती हैं। तो ये मैं बुन लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से स्टार्ट करते हुए यहाँ तक मैंने पंद्रह सिलाइयाँ इसमें डाल ली हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था चौदह या पंद्रह सिलाइयाँ बहुत हो जाती हैं। ये देखिए इधर वाली साइड से हमारा बीच में से ऐसे जुड़ा हुआ आ गया है और साइडें हमारी खुली हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने ये काट के, ऊन काट के, ऊन मैंने काफ़ी सारी काटी क्योंकि इसमें से हम सिलेंगे भी। तो ये मैंने देखिए फंदे जो हैं ये बारह नंबर की सिलाई पे चढ़ा लिए हैं ताकि इजीली इसको हम ऐसे कर सकें। तो यहाँ से देखिए सीधी साइड ही है मेरी तरफ, यहाँ से ऐसे करते हुए सुई में फंदे डालेंगे। निकालने नहीं है, कोशिश करनी है कि हम इसको ऐसे ही करते हुए अच्छी तरह से डाल लें। दो बार निकाल लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, नहीं तो एक बार भी निकाल लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए ऐसे डालते हुए फंसना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका धागा फंस जाएगा। जब आप खींचोगे इसको तो धागा फंस जाएगा। तो ऐसे डालिए कि ये धागा जो है ऊन आपकी कहीं फंसे ना। तो ये मैं डाल लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, एक बार मैंने यहाँ डाल दिए हैं, तो यहाँ से इधर के से सुई खींच लेंगे। ये बंद करने का बहुत अच्छा तरीका है। ये देखिए ऐसे खींच देंगे एक बार, फिर से आप कोशिश करिए, एक बार ही, एक बार हो जाए तो भी कोई बात नहीं है, अगर दो बार आप डाल पाओ तो बढ़िया रहेगा। तो दूसरी बार फ्रेंड्स आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। ये देखिए ऐसे फंदे उतारते जाइए और डालते जाइए, बस आपका ये जो है धागा फंसना नहीं चाहिए कहीं भी, क्योंकि अब तो आपको करने नहीं है, दोबारा निकालने नहीं है, तो ऐसे भी आप डाल सकते हो। आपस में धागा उलझे ना, फंसे ना, ये नहीं होना चाहिए, तो आपको नहीं तो खींचना मुश्किल हो जाएगा। तो ये मैं ये डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से दूसरी बार भी सुई निकाल दी है फंदों में से। अब हम इसको खींचते हैं। तो दो बार हमने कर लिया, इससे मजबूती बनेगी। ये देखिए अब इसको हम खींच देंगे धीरे धीरे करके, क्योंकि दो बार डाल रखा हमने। ये फंस गया कहीं, मैं थोड़ा सा इसको सही करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दूसरे धागे को थोड़ा लूज़ किया, दोनों को लूज़ किया है। पहले मैं पहले वाले को खींच लिया मैंने ऐसे, अब मैं ये देखिए दूसरे वाले को खींच लूँगी। ये देखिए ये आपका फाइनली बंद हो गया बिल्कुल अच्छी तरह से। अब इसको खींच लेंगे ऐसे। तो आप सिंगल में भी बंद कर सकते हैं, अगर आप नहीं कर पाए कर पाए तो कोई बात नहीं, सिंगल धागे से भी कर लें तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा थंब बन के बिल्कुल रेडी हो गया है, तैयार हो गया है। ये देखिए ऐसे। तो चलिए फ्रेंड्स इसको सिलना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने देखिए यहाँ पे धागा डाल ही रखा है सुई में, तो इसके सिलने के लिए हम इसको सीधा करेंगे, सीधी साइड से सिलेंगे, इसके एजेस सिलेंगे। देखिए ऐसे सीधा कर लेंगे इसको।
अब यहाँ से ध्यान से देखिए आप, ये देखिए ये एज हैं, ये देख रहे हैं आप, जो आपने फंदा स्लिप करके लिया है इसके ये एजेस बन जाते हैं। तो यहाँ से पहले यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, यहाँ ऐसे लेंगे, ध्यान से देख लीजिए ऐसे, फिर इधर का देखेंगे, ये देखिए ये एज है इसका, तो यहाँ से हम ऐसे एज ले लेंगे, दोनों तरफ से ऐसे एजेस लेते हुए इसको सिलते जाएंगे। अब यहाँ से हमने ले लिया था, अब यहाँ से ये देखिए ये वाला एज, और यहाँ से ऐसे निकालेंगे तो ये जगह बनेगी सिलने के लिए, ये देखिए ऐसे हो जाएगा। और यहाँ से देखिए फिर से ये एज लेंगे इसका, ये ऐसे फ्रेंड्स आप सिलते जाएंगे तो यहाँ पे सिलाई का बिल्कुल नहीं पता चलेगा, बहुत ही सुंदर सिलाई आएगी। थोड़े से एज मुड़ गए हैं इसके, कोई बात नहीं, हम इसको थोड़ा ढूंढ के सिल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से देखिए ऐसे ऐसे करेंगे, एक तरफ से उधर से लेंगे, एक तरफ से इधर से लेंगे, ये देखिए ऐसे, ये जो एज, एक एज और दूसरा एज, इसका जो बीच का पार्ट होता है इसको ऐसे ले लेंगे। अभी देखिए हम थोड़ा सा सिलेंगे तो आपको दिख जाएगा कि इसमें बिल्कुल भी सिलाई दिखेगी नहीं। ये देखिए ऐसे, अब यहाँ से इधर से एज लेंगे इसका ऐसे। अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम थोड़ा सा सिल चुके हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल भी सिलाई दिख नहीं रही है। ये सिर्फ उल्टी साइड से आपको दिखेगा कि सिला हुआ है, सीधी साइड से बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। ये देखिए ये आपस में ऐसे मिल जाते हैं कि पता ही नहीं चलता। तो आपको बस सीधी साइड करके इसके एजिस ऐसे सिलते जाना है। देखिए ये एज दिख रहे हैं आपको, ये देखिए इसको यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे ऐसे, और ये ऐसे सिलते जाएंगे, एक तरफ एक तरफ से फिर दूसरी तरफ से ऐसे लेते हुए। ये देखिए ये दोनों ले लेंगे ऐसे इसके, और यहाँ से ऐसे, बहुत ही इजी है। ये देखिए ऐसे करते हुए आप अभी आप देखिए बिल्कुल भी सिलाई का पता नहीं चल रहा है। गुम सिलाई होती है, ये अंदर की तरफ आती है, बाहर बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। तो ऐसे ही फ्रेंड्स ये सारा आप इसमें सिल लोगे, इसके एजिस पकड़ते हुए एक तरफ से पकड़ेंगे दूसरी तरफ से पकड़ेंगे, ऐसे ही करते हुए यहाँ तक सिल लेंगे आप। उसके बाद यहाँ से देखिए हमने धागा छोड़ रखा है इधर वाला, यहाँ पे इसको भी आप सीधी तरफ से सिलेंगे। इसके भी हमने एज एज यहाँ पे छोड़ रखे हैं। ये देखिए दोनों तरफ से एज पकड़ते हुए यहाँ से ऐसे यहाँ तक इसकी सिलाई कर लेंगे। तो ऐसे करते हुए फ्रेंड्स आपकी बहुत सुंदर सॉक्स बन जाएंगी। ये देखिए ये मैं सिल रही हूँ और ये मैंने सिल रखी है। यहाँ से मैं आपको दिखाती हूँ। इसका भी मैंने जैसे आपको बताया है कि अंगूठा और टोज सेम बनेगी दोनों की, लेफ़्ट और राइट पैर का, इसमें ऊपर जाके यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं आएगा। यहाँ से देखिए इसका भी इधर से आप देखिए ध्यान से, यहाँ से मैंने सिलाई कर रखी है, आप जज नहीं कर सकते कि यहाँ से सिलाई हो रखी है, बिल्कुल आपस में मिल जाता है। ये देखिए, और उल्टी साइड से देखेंगे तो आपको ये सिलाई दिखेगी। ये देखिए उल्टी साइड से ये सिलाई दिखेगी आपको, ये वाली। ये देखिए सीधी साइड से आपको बिल्कुल भी ये सिलाई नहीं दिखेगी। अब फ्रेंड्स आप इसको सिल लीजिए, बना लीजिए। और ये पाँच नंबर के पैर को बहुत सुंदर आया है, फिटिंग बहुत बढ़िया आई है। ये वूल जो होती है वो स्ट्रेचेबल होती है, तो इससे थोड़ा सा बड़ा पैर भी होगा उसको भी आ जाएगा। छः नंबर तो नहीं कहती, पाँच से थोड़ा सा जैसे बड़ा हो मोटा हो तो पैर में आ जाएगा इजीली। तो अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.